मैं डॉक्टर अमिद मितल डिरेक्टर मितल हैं माइक्र सवजरी सेंटर यहां हम आतों से रिलेटेड ऑप्रिशन करते हैं हमारे पास यह पेशन्ट ने आई इसे सुनते हैं को क्या प्रॉलम की कहां से थी और कैसे ठीक हो है क्या करते हैं तो यह कैसे चूट लगे लिए गाड़ी लेगे चाहिए था पनसर तो इसको ट्रीटमेंट में दो चीज देखा हैं में को समझ में नी है अब जोटे चोवान जी के पाद गया तो अब बुद्वर आपकर अपर अपर बाद आया काहां पर क्या दिकती सुम्ली में इसके यह पश पढ़ी गया था और इस अच्छा तो यहां आया तो आपने इसका प्रेसन करा अच्छा करा तो मिले काफी कुछी कि में बेटा आप कितना ताम करने था तो इसमें किसी भी काम करने में इसको दिखकत हो ली तार समय खोड़ी को गया आपकर को दिकार निभा को तो यह व्दा दोंगा त्याओ था खुझा तो झालगा था प्च्छी अब कुछ लगा था कि हमने कोई दर तीया ऐका लिए उसमें नहीं न अच्छा आप एक्सपिरियंस आपका कैसा था हॉस्पिटल में सेंटर में जब भी आप यहां पर आए तो इस पेशेंट जब हमारी पास आए थे तो इनकी पूरी हट्डियां भार आ चुकी थी और कितना टाइम हो चुका था इनको इसको संतिक मेरा वर हो गया था हमें मेरे अगर किसी की हट्डियां सारी भार बढ़ी है और इंफेक्शन हो जाए और नाखुन खराब हो तो ऐसी इस्तिती में ज्यादा तर हम उसको बचाने के विए उगली को निकालते हैं या फिर मुल्टिपल उपरेशन होते हैं या पुरी हट्डिय निकल जाती है या नाखुन जब हम इनको देखते हैं तो क्योंकि इन्होंने हमारी बात समझी और जैसा हमने कायोंने करवाया तो इनका नाखुन जाने लग गया उनली में बिल्कुल स्टेट है कहीं से टेडी मी है और उनली की शेप भी अच्छी है और कुस ताइम पर नाखुन भी पूरा अच्छी और फिर यह जो मुवमिंट का पार्ट है उसमें काफी टाइम लगेगा क्योंकि जो इनकी जो दागे हैं जो रस्य हैं जो इसको ठाने वागी थी वो काफी खराब हो चुके थे अजर उनमें जान बचेगे और एक्सरसाइज अच्छी करेगा तो शायद भी मुवमिन लग तो जब ऐसी चोट होती है तो हमको यही ध्यान रखना होता है कि हम जो इसका प्राइमरी ट्रिक में लेने के बाद जो भी जो भी आपके डॉक्टर आपको सला देते हैं उनकी अकॉर्णिंग भी आप चले हैं तेंक यू